को संबोधित करेंगे मित्रो आज कॉंग्रेस पार्टी ने ये इक्षारा किया कि देश के नियुन्तम 20 प्रतिशत परिवारों को वो एक आमदनी सबसिली के रूप में देगी तो कहना थे जो लोग जिनकी आमदनी 12,000 रुपए से नीचे है उसका बकाया हम पूरा करेंगे वैसे तो कई वर्ग ऐसे हैं जिनके कोई शबूत नहीं होते उस आमदनी के स्तर पे और इसलिए किसको देना है किसको नहीं देना उसकी जो समस्याइं आती है मैं उसमें नहीं जाओंगा मैं इसके राजनेतिक आर्थिक और जो इसमें चल खपट है कि एक ब्लफ है कि वह आपके समक्ष रखना चाहूंगा कि कॉंग्रेस पार्टी का एक इतिहास गरीबी और गरीबी हटाने के नाम पर राजनेतिक व्यवसाय करने का रहा है उनका इतिहास गरीबी को हटाने का नहीं रहा गरीबी को हटाने के लिए कोई साधन दिये जाएं वो भी उनका इतिहास नहीं रहा योजनाओं के नाम पर चल कपट रहा है पंडिजी के जमाने में विकास दर साड़े तीन परसंट थी जो उनका अर्थिक मॉडल था जिसको विश्व हमारा मखौन उडाता था और विंग के रूप में हमें कहता था कि ये हिंदू रेट अफ ग्रोथ है तो उसमें तो कोई गरीबी हटाना वो संभव नहीं था इंद्रय जी तो 1971 में गरीबी हटाने के नाम पर चुनाव जीती थी गरीबी हटाओ उसका मुख्यमारा दारा था जो आज तक लोगों को इस मरना है लेकिन उन्होंने गरीबी हटाने के लिए जो आवश्यक चीज है कि अर्थ विवस्ता बड़े समाज में आमदनी बड़े जेनरेशन ओव वेल्थ हो और उस वेल्थ का डिस्टिब्यूशन हो नयाई के लिए ये उनकी नीती नहीं थी अगर उनका कारेकाल देख ले तो चुनाव वो गरीबी हटाव के नाम से जीती थी लेकिन उस कारेकाल में केवल गरीबी का वित्रन हुआ था आपको कोई भी ऐसे कारेकरम स्मर्द नहीं होंगे जो नीचे को उपर उठाना है उसके लिए प्रयोग किये गए हो उपर वाले के खिलाफ कारवाई कर दी जाए जिससे जेनरेशन ओव विल्थ रुख जाए लेकिन गरीबी का रीडिस्टिबूशन हो जाए केवल यही उनकी नीती थी राजीव जी के कारेकाल में तो विबाद ही चलते रहे इसलिए बहुत कारवाई नहीं हो पाई और कई बार अगर आप देखें तो दस वर्ष के यूपिये के कारेकाल में भी किस प्रकार से एक प्रकार से चल कपट दोखा ब्लफ होता था लोन वेवर जो सबसे पहले मदर स्कीम आई थी दोजार आठ में सत्तर हजार करोड रुपए का हम रिनमाफ कर रहे हैं वन टाइम एफट जीवन में एक बार सत्तर करोड का हम तो पी एम किसान में 55,000 करोड प्रतिर्ण दें घैंगे हम तो मनरेगा में साथ हजार करोड प्रतिवर्ण दे रहे हैं लेके वन टाइम स्टेप और्फ सेबन T्थॉजन लिए कि दिया कितना 2,000 और रिस ए जी ने कहा दिया किसको एक बड़ाँ डिल्ली के कोन वेवर का जिक्र करते हैं उसकी यह हिस्ट्री है दूसरा मनरेगा हम ग्रावीड जीवन बदल देंगे कहते थे 40,000 करोड रुपया साल का खर्च करेंगे और खर्च करते थे 28,000 करोड और वो भी डाइरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर न होने की वज़ा से केंद्र से राज्य राज्य से जिला जिला से तैसील तैसील से पंचायत प्रमुक और फिर उसका कुछ छोड़ा अंच किसाम तक पहुंचता था आज भी अगर आप देखें तो कितनी विधान सबाओं में इन्होंने कहा कि किसान का रिन्माफ करेंगे पंजाब में तो दो वर्ष हो गए करनाटक में भी काफी समय हो गया अब तो अन्य विधान सबाओं को भी हो गए अभी तक और मैं अपचारी का अफिशल आकड़े दे रहा हूं करनाटक ने खर्चा है 26 करोर मद्यपरदेश ने खर्चा है 3000 करोर अब पंजाब ने दो वर्षों में खर्चा है साड़े 5000 करोर अब कम्प्लीट आई वाश वाइदा क्या था चुनाव जीतने के लिए धोखा देना गरीब को और उसके बाद साधन न देना ये कॉंग्रेस पार्टी का इतिहास रहा है कि गरीब को नारे दो साधन मत दो इस परिस्तिती में आज जो जगलरी है इसमें आप दो तीन चीज़ें समझ लें जब हमारी सरकार कानून के माध्यम से हमने आधार अपचारी कुरूप से कानूनी दृष्टी से लाया जिससे डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर एनेबल हुआ तो कॉंग्रेस पार्टी ने संसद में भी विरोध किया और उसके जो वकील नेता थे वो कोट में भी जाकर उसका विरोध करते रहें डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर आधार को रोकने की कोशिश की और आज उस पार्टी के अध्यक्ष कहते हैं हम बैंक ट्रांजैक्शन के माध्यम से इसको देंगे यानि की डीबीटी से देंगे इसका अर्थ क्या है मैं उनके एक पार्टी के भीतर के आर्थिक सलाकार का आज बयान पढ़ रहा था कि यह जो आज योजना दी है इससे कोई वित्य भार नहीं पड़ेगा दो फिसकल नॉट भी इफेक्टेड पूर्व वित्मंत्री ने ये भी ये कहा कि फिसकल बैलन्स हम मेंटेन करेंगे इससे इसका अर्थ क्या है तीनों चीज़े जोड़ लीजिए आप री पैकेजिंग कर दें आज अर्थ क्या है कि डी बी टी के माद्यम से क्या होता है आज केंद्र सरकार की पच्चपन मिव्यागों की योजनाएं हम डी बी टी के माद्यम से इन गरीब परिवारों को अलड़ी उनके बैंक के खाते में दे रहे हैं उसका खर्चा है वान पॉइंट एट लाक क्रोर्स अलग अलग योजना में किसी में 500 किसी में 800 किसी में 2000 रुपया पहली तारीक को किसान के खाते में पहुंच जाता है गरीब के खाते में पहुंच जाता है अब फूड एक्ट में दिखा है राइट टू फूड एक्ट में कि आप यहां अनाज दे सकते हैं या DBT के माद्यम से दे सकते हैं या उसके लियों बदले में पैसा दे सकते हैं उसका इस साल खर्चा रखा है 1.84 लैक करोर्स फर्टिलाइजर का हम लोग दे रहे हैं अभी कंपनियों के माद्यम से जाता है अगर प्रत्यक्ष किसान को चला जाए 75 अजार करोर मन्रेगा उस 1.8 में इंक्लूड़िड है लेकिन पी एम किसान इंक्लूड़िड नहीं है पी एम किसान भी उसी के माद्यम से जाता है गरीबों को 75 अजार करोर और स्वास्त के लिए तो 20 अजार करोर खर्च कर रहे हैं तो अगर हम यह सारा का सारा इसमें से काफी कुछ लगबग 60-70 फीसदी हम डीबीटी से दे रहे हैं बागी भी डीबीटी से शुरू कर दें जो होना चाहिए मैं मानता हूँ तो इन गरीब परिवारों को जो नरेंद्र मोधी जी ने दिया है वो आज की तारीक में है 5.34 लाक करोड जो आज दिया जा रहा है तो यह कौन सा 3.6 लाक करोड डीबीटी के माद्यम से दे कर आप गरीब पर एहसान कर रहे हो उससे डेड़ गुना जादा तो हम दे ही रहे हैं और यह 5.34 लाक करोड बनता है एक लाक छे अजार करोड एक लाक छे अजार रुपे अगर बीस फीसदी पांच करोड परिवारों में देना है यह तो अरिथमेटिक का प्रशना है और इसके इलावा कई छोटी योजनाएं हैं जिसमें 60-70,000 करोड जा रहा है इसके इलावा जो टॉइलेट्स का दे रहे हैं जो उजला में गैस का दे रहे हैं जो बिजनी का दे रहे हैं जो आवास योजना में घर का दे रहे हैं वो सारे जोड़ दो तो यह साथ लाग करोर तक जाएगा तो इसलिए एक छल कपट करना कि हम इस बार 3.6 लाग करोर गरीबों में बाटेंगे 20 पीसदी परिवारों में 12 अजार देखें अरे बच जब अलग-अलग आठ सोर्सिस से उसके अकाउट में चेक जाते हैं डीबीटी के माध्यम से है तो पहली तारीक को तो उसके अकाउट में एक ही पैसा होता है पैसा एक चेक से आए या आठ चेक से आए के वह इतना अंतर है तो यह जो डीबीटी का मेकैनिजम हम लोगों ने पारित किया जिसका कॉंगरेस ने पांच साल संसद में पब्लिक में और आधार को सुप्रीम कोर्ट तक विरोध किया आज यह चल कपट है कि हम 3.6 लाक करोर्स बारा हजार रुपया बारा हजार भी मान लीजे किसी की आमदनी 10 अजार है तो उसको दो मिलेगा जिसकी आठ है उसको चार मिलेगा और जो टैक्स के ब्रैकेट में नहीं आते लोग इंफॉर्मल सेक्टर में है गरीब उसी सेक्टर में होता है तो उसका माप लेना भी बहुत कठिन होता है तो किसको आप निकालोगे किसका आप मन्जूर करोगे आज एक विवस्था चल रही है जो सोशो एकोनॉमिक सर्वेज होते हैं उसके आधार पर तो आज श्री नरेंद्र मोधी की सरकार डीबीटी के माध्यम से वन पॉइंट और पिचत्तर पीम किसान का तो अल्ड़ी दे रही है दो करोड़ साथ लाख और फूड भी उसमें डाल दें और बाकी फर्टिलाइजर भी डाल दें जो अधितर अर्थ शास्त्री मानते हैं कि डालना चाहिए क्योंकि प्रतेक्ष जिसको लाख देना है उसको मिलेगा तो अगर आपने भी फिस्कल बोज नहीं डालना फिस्कल बर्डन नहीं डालना और बैंकिंग सिस्टम का ही प्रियोग करना है तो वो तो जितना आप देना चाहते हों उसके गेड़ गुना ज्यादा देने में अल्ड़ी प्रियोग हो रहा है और अन्य जो गरीब के लिए योजनाए हैं वो उसके अलग है तो इसलिए आपने गरीबी के नाम पे पचास साल तक इस देश को गुमरा किया है अगर वो नारा देने के बाद भी और उसको अपना कारिक्रम मानने के बाद भी आज आपको लगता है कि बीस फीसदी लोग हर पांच में से एक उस तरपे हैं जिसके पास बारा हजार की भी आमदिनी नहीं है तो 1971 के बाद 48 वर्ष हो चुके हैं उस 48 साल में से दो तिहाई आपकी सरकार रही है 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 इस देश का गरीब इस चल कपट में नहीं आएगा बहुत समय बाद सरकार आई है जिसने पिछले पांच वर्षों में कि साधन दिये हैं और उन साधनों का गवाव वो मकान वो शौचाले वो बिजली वो कुकिंग गैस वो सड़के और उनके बैंकों में पैसा है वो उसका गवाई देते हैं तो इसलिए आप बिल्कुल किसी योजना की डिटेल मत दो सिर्फ कह दो कि हम मजूदा साधनों में ही बिना फिसकल बोच बनाए हुए दे देंगे तो इसका अर्थ तो सब्जा दो उससे कही गुना ज़्यादा आज भी मिल रहा है तो केवल नारे और बयानों से गरीबी नहीं जाएगी साधनों से जाएगी उस गरीबी मिटाने के लिए हमने साधन दिये हैं आज आपने एक बार फिर इतने धोके देने के बाद एक बार फिर धोका दिया है जिसमें की जंता फस्रे वाली नहीं है धन्यवाद इसका क्या आर्थ है कि बिना फिसकल प्रेशर डाले हुए हम करेंगे इसका तो अर्थ बड़ा सफ़्ष्ट है अब कल बयान बदलने तो मैं नहीं कह सकता और अगर बदलते हैं तो फिर बता दे कि साधन कहां से आएंगे और अगर फिसकल डेफिसिट 3.4 की बजाए 6 परसंट पे ले जाना है तो जब पिशली बार यही टोली थी जो 5.6 परसंट पे ले गई थी तो मुद्रा स्विति इंफलेशन 10.4 पे चली गई थी इन्वेस्टर देश शोड़ के भाग गए थे अर्थ व्यवस्था में दीमापन आ गया था तो फिसकल प्रूडेंस भी ज़रूरी होता है इसलिए बार-बार ट्वीट कर रहे हैं कि नहीं नहीं जो घोशना हमने किया उसका फिसकल पर असर नहीं पड़ेगा और हम डीबीटी से करेंगे बैंकिंग ट्रांजक्श और बैंकिंग से तो ही रहा है तो पहले विरोध क्यों किया था पहले आधार की कल्पना की फिर उसका विरोध किया उसको चनौती दी और आज फिर लॉट के बुद्दू घर को आए रविंदर चाहिए देखिए वो भी दोखा था ये उससे बड़ा दोखा है लेकिन ये वो दोखा है जो आठ बार दे चुके हैं पहले देखिए चालीस हजार केके अठाइस हजार खर्चते थे हम तो पिछले दो सालों से साथ हजार दे रहे हैं कम से कम आखड़े भी देख पढ़ना आरंब कीजिए चूशले आसे कम आखड़ें करते श." वे, Television एफूंश पूटर्स, so, celluloid can also influence in Filipino son a part of free speech an article is a part of free speech a video film can be shown but not otherwise but i'd like to understand this self-created limitation on free speech today जावा किया है दावा किया है तो पूरा जोड़ा जाए तो पहले दिन कई बार आकर शब गोशना होती थी लोगों को बजट दूसरे और तीसरे दिन समझ आता था कि इसमें धोखा क्या है अंग्रेजी में कहवत इस्तमाल होती है तो डेवल इस अलवेज इन देटेल्स तो प्लीस साट गोईंग इंटो दोस दीटेल्स मैं चार बार दे चुका हूं मैडम केवल उसको पढ़ लिजी एक बार एक लास्ट कुस्टिन सब्स्टिन संदीश थैंगर प्लीस देटर्षव को यह सुब्स्टिन सब्स्टिन कि आपके करेश प्लीसी है रपके लिजीटर से पिस्टिन थापकें क्यूश्ट्स दिट्रिटर्षटर्स अद्रेश जार्ड देस्ट करेंश्स का जार्ड समया ग्टरिकोंग जार्डू करके सुट्वेशाइट इन अजे कर दिदेश डिए और कर देंट में अज़िए। They have kept public interest in mind because India needs more airlines and more aircrafts considering the increase in the flying population. So if you have less aircrafts and less airlines flying it will lead to tariff increase which hurts the consumers. So I am happy that the creditors have kept both these considerations in mind which reflect their concern for larger public interest. Thank you. झाल झाल